पाँच मोहर को साहिबा पीलो रंगाओ।
Hello Radhe Radhe my YouTube family, welcome back to the channel Siddhimaa vlogs. Previous vlog में मैंने आप लोगों को बताया था कि सासू माँ, देवर, देवरानी, छोटा बाबू सब लोग आ गए हैं। घर पे छोटा सा फंक्शन है। आज है देवरानी का कुआँ पूजन। अब वो कुआँ पूजन करने वाली है, तो बस उसी की तैयारियां चल रही है। और ये सारी तैयारी जो है मेरी जिठानियों ने कर ली है, <laughs> तो मैं आप लोगों को वो तैयारी दिखा रही थी। मतलब आज के दिन हमारे यहाँ पे घुघरी ज़रूर बनती है और ये जो आस पड़ोस की लेडीज़ आएंगी, जो गीत गाएंगी, उनमें बटेगी और साथ में कुछ मिठाई देंगे उनको और देवरानी सबसे आशीर्वाद लेगी। इस तरह से प्रोग्राम होगा। बाकी क्या-क्या होगा पूरा फंक्शन आज आप लोगों को व्लॉग में देखने को मिलेगा। तो मेरी जिठानियों ने तैयारियां कर ली थी और मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। और इधर चल रही है डेकोरेशन, और डेकोरेशन का काम संभाल रखा है हमारे आबिद भैया ने। और काफ़ी सारे सब्सक्राइबर पूछते हैं आबिद कौन है, आबिद कौन है। तो आबिद भैया हमारा जो स्कूटी वाला शोरूम है ना, आ, उसमें मैकेनिक का काम करते हैं। वैसे ये भैया ऑलराउंडर है, इनको सारे काम आते हैं और ये डेकोरेशन भी बहुत अच्छी करते हैं। बुलबुल के बर्थडे की डेकोरेशन भी इन्होंने ही करी थी, तो आज भी जो है ये थोड़ी सी डेकोरेशन जो है आबिद भैया ही कर रहे हैं। और बस हो गई है तैयारियां शुरू। और हाँ, सबसे पहले मैं बता देती हूँ जलवा कुआँ पूजन होता क्या है। तो हमारे राजस्थान में ये रीति रिवाज होता है कि, अ, जब बेटा होता है तो जो माँ होती है वो कुआँ पूजन करती है। और ये जो रीति रिवाज है वो और डिलीवरी के दो, अ, कुछ दिन बाद ही हो जाता है, पर अगर कोई हेल्थ इशू हो तो थोड़ा दिन रुक के करते हैं। तो मेरी देवरानी को जो बेटा हुआ है वो ऑपरेशन से हुआ था, तो इस वजह से ये प्रोग्राम जो है अभी, अ, वो पाँच महीने का हो गया है तब ये प्रोग्राम हो रहा है। और काफ़ी जगह पे तो ये वाला प्रोग्राम जो है बड़ी धूमधाम से मनाते हैं, डीजे आता है, खूब डांस होता है, सारा परिवार इकट्ठा होता है। पर वही है, सबके अलग-अलग रीति रिवाज होते हैं। तो हमारे यहाँ पे इसी तरह से छोटे तरीके से ही फंक्शन करते हैं। और बड़ा जो प्रोग्राम होगा वो होगा, पर वो जो है देवर जी जहाँ पे रहते हैं ना वहाँ पे होगा। तो दो प्रोग्राम होंगे एक तरीके से, एक छोटा प्रोग्राम हम लोग यहाँ कर लेंगे और एक बड़ा फंक्शन होगा देवर जी के वहाँ पे। और इधर जो है बुलबुल आज स्कूल नहीं गई है, बहुत ज़्यादा खुश है अपने छोटे भाई के साथ और बड़े भाई को भाव नहीं दे रही है बिल्कुल से। <laughs> तो ये जो इसकी गोद में बैठा है इसका छोटा भाई है, और जो साइड में लॉलीपॉप खा रहा है वो है बड़ा भाई, मतलब देवर जी के दो बेटे हैं। और बुलबुल बहुत ज़्यादा खुश है, सुबह से इसको खिलाने में लग रही है, इसी के साथ खेल रही है। तो जी इस तरह से हमारे यहाँ पे छोटा सा कुआँ पूजन का आज प्रोग्राम है। और ये हूँ मैं, फटाफट जल्दी से तैयार हो गई हूँ। तो यहाँ पे मैं भी आप लोगों से मिल रही हूँ। और अब मैं अपनी बातों को रोक दूँगी और अब आप लोग थोड़े से हमारे यहाँ के जो गीत होते हैं ना राजस्थान के, वो सुनिए।
तो जी बहुत टाइम से आप सब लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे कि ससुराल वालों को दिखाओ, देवरानी को दिखाओ, जिठानियों से मिलवाओ, तो आज आपको सब लोगों से मिलवा देती हूँ। वही आज मौका भी है, दस्तूर भी है, कोई फंक्शन होता है तभी सब लोग इकट्ठे हो पाते हैं। और आज मैं ब्लॉग भी बना रही हूँ, ये भी अच्छी बात है, तो आप सब लोगों को भी मैं मिलवा दूँगी। तो ये जो तैयार हुई हुई है वो है मेरी देवरानी जिसका नाम है सौम्या। और ये जो इनको और मतलब और अच्छे से तैयार कर रहे हैं, ये हमारे कोई रीति रिवाज होते हैं, आ, मतलब सर पे जो है ये इंडूनी, राजस्थान में बोलते हैं इसको इंडूनी, तो ये रखते हैं, इस पे छोटा सा कलश रखा जाएगा और ये फिर जाएंगे Kuaa Pujan करने। तो जो ये रीति रिवाज करवा रहे हैं वो है मेरी जिठानी, मतलब ये सबसे बड़ी बहू है हमारे घर की, और सौम्या जो है वो सबसे छोटी है, ठीक है। सौम्या से बड़ी मैं हूँ और मुझसे बड़े एक और भाभी जी हैं, उनसे भी मैं मिलवाऊंगी। तो हाँ, ये जो मेरे पास में खड़े हैं जिन्होंने येलो येलो साड़ी पहनी है, ये है मुझसे बड़े, तो मतलब हम चार बहुएं हैं घर की। और यहाँ पे फोटोग्राफर भैया भी आ गए थे, तो फ़ोटो क्लिक हो रही है। आ जाओ, मैं वीडियोग्राफर हूँ। तो साइड में कर दूँ मैं पैर से।
लेना जे मैं जय चारो पेड़ो डोबियो ले लेना ले लाजे राचो है सुरड़ में जेठ प्यारे लागे कोड़े में ओ ले लेना।
वैसे तो जो ये पूजा होती है वो लेडीज़ बाहर जाकर कुएं पे करती है, पर हमारे तो घर पे ही कुंड है, तो फिर यहीं पे जो है ये कुआँ पूजन कर रहे हैं। मतलब हमारे पीछे की तरफ ही है ना कुंड, मैंने आप लोगों को काफ़ी बार दिखाई भी है। तो बस यहीं पे ये कुआँ पूजन हो जाएगा। और बाकी क्या रीति रिवाज होते हैं ज़्यादा मुझे कोई ख़ास <laughs> नॉलेज है नहीं, अ, मेरी जेठानी जी को है तो वही सारे रीति रिवाज करवा रही हैं। और बस मैं तो वीडियो बना रही थी, मैं वीडियोग्राफर बन रही थी। तो बस आप लोग भी देखिए, एंजॉय कीजिए। और कहाँ कहाँ पे ये कुआँ पूजन होता है कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा, और आपके वहाँ क्या रीति रिवाज होते हैं वो भी मुझे ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और बाकी मैंने आप लोगों को दिखाई दिया है, घुघरी ज़रूर बनती है। और हाँ, अ, जो घुघरी होती है वो ननद जो है भाभी को देती है, पर मेरी ननद नहीं आ पाई क्योंकि उनके बेटे का एग्ज़ाम है, कल से ही उनके बेटे का एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहा है, तो इस वजह से वो आ नहीं पाए।
थाने क्या दे दियो मैं बना रहा था प्यारे लागे कोड़े में ओ ले लेना सोरे बेचारो के करे ले लेना ले लाजे घर को देवर चोर प्यारे लागे कोड़े में ओ प्यारे लागे कोड़े में ओ ले लेना घर
तो जी बस हो गया है कुआँ पूजन, और ये बस पाँच दस मिनट का प्रोग्राम होता है, हमारे यहाँ पे यही रीति रिवाज है। अ, बाकी तो मैंने जैसे बताया ना कि बहुत लोग तो डीजे बजवाते हैं, डांस वांस होता है, तो सबके अलग-अलग रीति रिवाज होते हैं। हमारे यहीं पे यही रीति रिवाज है, तो इसी तरीके से करते हैं। और यहाँ पे चल रहा है फ़ोटो सेशन देवर जी का, देवरानी का, छोटे बाबू का। वही है कि आजकल कोई भी छोटा सा भी फंक्शन हो फ़ोटो सेशन ज़रूर होता है। <laughs> तो बस ये फ़ोटो सेशन चल रहा है। और हम लोग ज़्यादा तैयार हुए नहीं थे, इसलिए ज़्यादा कोई फ़ोटो वगैरह क्लिक नहीं करवाई थी। अ, मैं तो बस बिल्कुल सिंपल से ही तैयार हुई थी, क्योंकि फिर वही था कि आज जो है हमारा सबका, अ, जो खाना है, मतलब हमारा और ताऊ जी के जो मतलब मेरी जेठानी जी और उन सब लोगों का खाना, आज हम सब लोगों का एक साथ ही खाना होने वाला है। तो फिर हमें खाना भी बनाना है, हम खुद ही बनाने वाले हैं, बड़े मज़े करने वाले हैं, सब लोग साथ मिलके खाना बनाएंगे, साथ मिलकर खाएंगे। तो फिर ज़्यादा कुछ तैयार नहीं हुए थे, क्योंकि बहुत ज़्यादा फिर तैयार होके खाना वाना नहीं बनाया जाता है। और यहाँ पे मैं बना रही थी सब लेडीज़ के लिए चाय। और ये हमारे घर का नीचे वाला किचन है। काफ़ी सारे सब्सक्राइबर कहते हैं भी नीचे वाला घर दिखाओ, नीचे वाला घर दिखाओ, तो आज नीचे वाला घर भी देख लो, घर वाले भी देख लो, सब लोगों को देख लो। तो यहाँ हम लोगों ने चाय चढ़ा दी है, मैंने और जेठानी जी ने। और हाँ, यहाँ पे बन रही है चाय। जो लेडीज़ आई है ना गीत गाने के लिए, अब उनकी चाय पार्टी होगी और फिर उनको जो है देवरानी कुछ ना कुछ देंगी और उनसे सबसे आशीर्वाद लेगी। तो यहाँ पे चाय बन चुकी है और सब लोग मिल के काम करते हैं ना तो काम का पता ही नहीं चलता। वही है कि इतने लोग हैं काम करने वाले घर में, सब लोग हैं। देवरानी मतलब देवरानी तो खैर अभी थोड़ा सा उनको वो चेंज वेंज कर रही है, पर जैसे बच्चे हैं मतलब मेरी जेठानी जी की जो बेटियां हैं, सब लोग मिलकर काम कर रहे हैं।
आ जाया कर खेलने हैं। बाय।
तो जी यहाँ पे फंक्शन तो हो गया है कंप्लीट और अब हम लोग लग गए हैं रात के खाने की तैयारी में। जैसे कि मैंने बताया हम सब लोग मिलकर ही खाना बनाने वाले हैं, मतलब मैं, जेठानी जी सब लोग मिलकर बना लेंगे। तो बस उसी की तैयारी कर रहे हैं। और आज जो खाना बनेगा उसके मेन्यू में है छोले की सब्ज़ी, मेथी की लौंजी। तो मेथी की लौंजी जो है मेरी सासू माँ बहुत अच्छी बनाती है, तो उन्होंने सुबह में ही बना कर रख दी थी। और यहाँ पे मैंने चढ़ा दिए हैं गैस पे छोले और भाभी जी बना रहे हैं चावल। तो मतलब सबने अपना अपना डिपार्टमेंट संभाल लिया है। छोले की सब्ज़ी मैं बनाने वाली हूँ और चावल भाभी जी बना रहे हैं और फिर रोटियाँ जो पूड़ियाँ हैं वो सब हम मिलकर बना लेंगे। और साथ ही बच्चे भी हेल्प कर रहे हैं। तो हमारे यहाँ पे ऐसा कोई नहीं है कि मतलब अके मतलब वही है कि अगर बाहर से किसी को बुलाते ना तो वो मज़ा नहीं रहता। आ, मतलब वही है कि खाना बन जाता, एक सब लोग खाना मिल के बनाते हैं ना तो उसका मज़ा ही अलग होता है। तो फिर यही डिसाइड हुआ कि सब लोग मिल के ही खाना बना लेंगे। और ज़्यादा मतलब वैसे है भी नहीं, सिर्फ हमारा खाना और जो ताऊ जी के घर के लोग हैं ना, बस उन लोगों का ही खाना है। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ छोले की सब्ज़ी और आज मैं ये जो छोले की सब्ज़ी बना रही हूँ वो पच्चीस लोगों के लिए बना रही हूँ। तो मैंने इतनी सब्ज़ी पहली बार ही बनाई है, तो थोड़ा डरते डरते ही मैं मसाले डाल रही थी, भाभी जी और से पूछ रही थी कि कितने मसाले डालूँ, कितने मसाले डालूँ। तो यहाँ पे खूब सारे प्याज, टमाटर, लहसुन सबका पेस्ट बना के तेल में छौंक दिया है और अब इसमें जा रहे हैं मसाले। तो आज तो बड़ा मतलब डर डर के मैंने जो है छोले की सब्ज़ी बनाई थी, पर जब छोले की सब्ज़ी बनी थी और सब लोगों ने खाई थी ना, तो सब लोगों ने बहुत तारीफ़ करी कि छोले की सब्ज़ी बहुत अच्छी बनी थी। तो जी सब्जियाँ, रोटियाँ, चावल ये सब तो हमने घर पे बना लिए थे सबने मिलके, और ये मिठाइयाँ आई है बाहर से जिसमें है गुलाब जामुन, रसगुल्ला और काजू कतली। और यहाँ पे चढ़ गई है कढ़ाई, अब बनने लगी है पूड़ियाँ। तो पूड़ियाँ भी बनाएंगे, रोटियाँ भी बनाएंगे, क्योंकि जो बड़े लोग हैं ना, जैसे ताई जी हैं और मतलब मेरे जेठ जी वगैरह हैं, वो लोग पूड़ियाँ नहीं खाते हैं। बच्चे बड़े शौक से खाएंगे पूड़ियाँ छोले की सब्ज़ी के साथ, तो पूड़ियाँ और रोटियाँ दोनों ही बनेगी। और ये लग गई है सबसे पहले बच्चों की प्लेट, तो मैंने सोचा आप लोगों को दिखा दूंगी और आप लोग भी आ जाइए, मुंह मीठा कर लीजिए, खुशी का मौका है मेरे घर और बड़ा अच्छा लग रहा है। फंक्शन हो गया सब कुछ अच्छे से और काम का तो पता ही नहीं चला। वैसे भी सब लोग जब मिलकर खाना बनाते हैं ना तो कुछ काम का पता नहीं चलता, जल्दी जल्दी काम हो जाता है। तो वही है कि पूड़ियाँ एक तरफ बेल रहे थे, एक तरफ पूड़ियाँ सिक रही थी और यहाँ पे बच्चे खाना खा रहे हैं। और ये छोटा सा वीडियो शूट किया है पतिदेव ने, <laughs> मैं किचन में और वो बना रही थी पूड़ियाँ, मैंने उनको मोबाइल दिया, मैंने कहा आप थोड़ा सा वीडियो शूट करो। तो यहाँ पे बच्चे जो है एक साथ ही खाना खा रहे हैं। वही है कि जब कोई फंक्शन होता है ना तो सब लोग एक साथ ही बैठकर खाना खाते हैं। तो सबसे पहले बच्चों का खाना हो गया था, फिर सब जेंट्स ने खाना खा लिया और अब बारी आई है हम लोगों की। तो हम लोग भी इसी तरह से जब कोई प्रोग्राम होता है हमारे घर में तो इसी तरह से साथ में ही बैठ के खाना खाते हैं एक ही थाली में, अच्छा लगता है। और हाँ, देवरानी अलग से प्लेट लेकर इसलिए बैठी हैं क्योंकि इनका ऑपरेशन हुआ हुआ है, ये नीचे बैठ नहीं सकती ना, अभी थोड़ा सा एक डेढ़ साल का थोड़ा सा रेस्ट होता है जब ऑपरेशन होता है तो। तो जी ये था व्लॉग छोटा सा देवरानी का कुआँ पूजन का, सब लोगों से मैंने मिलवा भी दिया आप लोगों को मेरी फैमिली से। कैसा लगा आपको व्लॉग मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, मुझे बहुत अच्छा लगा। और अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। फिर मिलते हैं, tata bye bye, Radhe Radhe.